और Afghanistan से वापस लौटे भारतीय देश आने के बाद अब लोग बेहद खुश नजर आ रहे हैं, सब मुस्कुरा रहे हैं और इन लोगों ने बताया है कि 15 अगस्त के दिन बहुत ही ज्यादा डर का माहौल बन गया था। हालाँकि तालिबानियों ने कुछ नहीं कहा, लेकिन करीब 38 आदमी वहां फंस गए थे, आराम से निकल आए हैं। और अब आपको बता दें कि इस कैंप में, कैंप के बाहर तालिबान ने कब्जा कर लिया था, लेकिन किसी को कुछ नहीं कहा गया। लेकिन लोकल लोग जो हैं वो काफी परेशान नजर आए। तो वहीं सभी साथियों को बचाकर गाड़ी चलाकर लाने वाले ड्राइवर ने बताया है कि डर लग रहा था, खतरनाक जगह थी, लेकिन अपनी टीम को बचाने के लिए आत्मविश्वास बनाए रखा। ऐसे में रास्ते में तालिबान की 2 से 3 बैरिकेडिंग थी, जहां जगह-जगह गाड़ी से चाबी मांगने लगे। साथ ही ड्राइवर ने भी बताया कि हाथापाई की चिंता भी उसे सताई, लेकिन कुछ ऐसा हुआ नहीं। साथ ही आगे दिशा निर्देश भी जिस तरीके से मिलेंगे उस तरह से काम किया जाएगा। अफसोस ये रहा कि वहां पर आदमी मर रहा है, लेकिन खुद जिंदा वापस आ गए तो खुशनसीब मान रहे हैं। किस्मत में जो होगा अब वो होगा और हम तो वापस आ गए हैं, ड्राइवर का ये कहना है। साथ ही वहां के लोगों के लिए भी वो दुआ करते नजर आए। शांति सबके लिए अच्छी है, तालिबान के लिए भी और आम आदमी के लिए भी। साथ ही आपको बता दें, तालिबान में बिगड़ते हालातों को देखते हुए भारत वापस लौटे यात्रियों ने अपनी आप बीती सुनाई है। और Afghanistan पर तालिबान के कब्जे के बाद वहां फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए सिलसिला लगातार जारी है और इसी दौरान आज करीब एक सौ अड़सठ लोगों को लेकर वायुसेना का एक विमान गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर पहुंचा है और इस विमान में आने वाले Afghanistan के सिख सांसद नरेंद्र सिंह खालसा भी शामिल हैं। नरेंद्र सिंह खालसा ने युद्धग्रस्त Afghanistan, उन्हें और कम्युनिटी के दूसरे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भारत सरकार और वायुसेना को धन्यवाद दिया है। बता दें चले, अफगान सांसद नरेंद्र सिंह खालसा काबुल से भारत पहुंचने पर भावुक हो उठे। जब उनसे पूछा गया तो एक सांसद के तौर पर उन्होंने अपना देश छोड़ने को, उन्होंने कहा कि कितना दुख है, तो उन्होंने कहा कि मुझे इस पर रोना आता है। पिछले 20 सालों में जो भी कुछ बनाया गया अब वो सब खत्म हो गया है, अब वो सब जीरो है। तालिबान आतंकवादियों द्वारा काबुल पर कब्जा करने के बाद अब Afghanistan से अल्पसंख्यक समुदाय के सदस्यों को वापस लाने के बारे में भी भारत में सिखों की ओर से बार-बार अनुरोध किया गया है। बता दें, पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर से आग्रह किया था कि वो Afghanistan में गुरुद्वारे में फंसे लगभग 200 सिखों समेत सभी भारतीयों को तत्काल निकालने की व्यवस्था करें।
और Afghanistan पर तालिबान के कब्जे के बाद वहाँ फंसे भारतीय नागरिकों को भारत वापस लाने की कवायद और भी ज़्यादा तेज हो चुकी है। साथ ही आपको बता दें, सिलसिला लगातार जारी है। दोहा के रास्ते एक सौ अड़सठ भारतीय नागरिकों को लेकर एयरफोर्स का एक विमान आज गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पर पहुँचा है। यहाँ पर विमान सुबह ही काबुल से भारत के लिए उड़ान भरकर निकला था। बताते चले, भारतीय वायुसेना का ये विमान सैन्य परिवहन विमान सतासी भारतीयों और दो नेपाली नागरिकों को लेकर आज सुबह ही दिल्ली एयरपोर्ट पहुँचा। विमान में सवार होने के बाद ये सभी भारतीय भारत माता की जय के नारे लगा रहे थे।